हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग?
तो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सबका। और मैंने जो है यहाँ पे हार्वेस्ट कर ली है पहली lauki सीज़न की। सर्दियों में ये जो धारी वाली lauki होती है, इसकी जो सब्ज़ी होती है बड़ी ही स्वादिष्ट बनती है। तो मैंने भी उगाई हुई थी, तो एकदम ऑर्गेनिक वाली जो lauki है वो तैयार है, यानी कि हार्वेस्ट करने के लिए तैयार हो गई थी। तो मैंने सोचा कि अब पहली सीज़न की मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, धारीदार लौकी की सब्ज़ी बन रही है, तो आपके साथ में इसका जो वीडियो है, जो रेसिपी है वो ज़रूर शेयर की जाए। तो lauki का जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा हो गया, लेकिन बाहर से बहुत ही सॉफ्ट है। इसके जो बीज हैं थोड़े साइज़ में बड़े हो गए हैं, लेकिन है बहुत सॉफ्ट, बट हम बीज को यहाँ पे निकाल देंगे। बीज का जो पल्प होता है इसका, उसे हम नहीं निकालेंगे। जितनी भी lauki आपको चाहिए उस हिसाब से आप जो है lauki, इस समय आपको ये धारी वाली lauki बाज़ार में मिल जाएगी। इस सब्जी का, इस lauki का अपना एक ख़ास टेस्ट होता है जो बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसे बनाने के लिए ज़्यादा झंझट नहीं करना पड़ता, बहुत ही आप जो है हेल्दी तरीके से और टेस्टी तरीके से इसे बना सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से मैं जो है यहाँ पर आधा पौना किलो के लगभग ज़रूरत के हिसाब से lauki को ले लूँगी, क्योंकि इस lauki ki sabji मुझे बहुत पसंद है और ख़ासकर जो है ये मेरी मेहनत का फल भी है, क्योंकि इसे मैंने ही उगाया हुआ है। तो इसका मुझे बेसब्री से इंतज़ार है इसे टेस्ट करने का। साथ ही साथ दो टमाटर लिए हुए हैं और कुछ जो है एक आधा मैंने प्याज को बारीक काटा हुआ है, हरी मिर्च वगैरह ली है, जो बेसिक चीज़ें होती हैं। इसे हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे, उससे जल्दी बनेगी और lauki बहुत ही अच्छी पकेगी। आप चाहे तो इसे किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। तेल अच्छे से हम गर्म कर लेंगे। मैंने डाला है यहाँ पे एक चमचा के लगभग सरसों का तेल। सरसों के तेल में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छी बनेगी। तेल जैसे थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें हींग ज़रूर डालिएगा। हींग का बड़ा ही अच्छा इसमें फ्लेवर और खुशबू आती है। बिल्कुल थोड़ा सा मेथी दाना ज़रूर डालना, इससे lauki में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आपको थोड़ा वियर्ड लग सकता है, लेकिन आप कभी ट्राई कीजिए। साथ ही थोड़ा जीरा भी डाला है और इसी के साथ साथ हम जो है हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च मैंने यहाँ पे दो से तीन ली हुई है। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से ले लें। लहसुन और प्याज ले लिया है और यहाँ पर जो है अभी हम इसे काफ़ी अच्छे से भूनने वाले हैं। तो देख रहे हैं ना, लहसुन और प्याज जो है बहुत ही अच्छे से पक गया है। प्याज जो है एकदम कैरमल वाली आ, उसमें पहुंच गई है स्टेज पर, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो बस इस स्टेज में अब देर नहीं करेंगे, क्योंकि अब जो है ये सेकंडों में जल जाएगी प्याज। तो बस इसमें डाल दिया है मैंने एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और साथ ही साथ बस इसमें हम तुरंत डाल देंगे lauki के पीसेस, जिसे मैंने धुल करके रखा हुआ है। lauki क्योंकि बिल्कुल ताज़ी है, ऑर्गेनिक है, तो मैंने इसके जो टुकड़े हैं वो बिल्कुल थोड़े से मोटे-मोटे चंक्स किए हैं, जिससे कि जो lauki है वो बिल्कुल मैश ना हो जाए, क्योंकि इतनी ताज़ी और इतनी मुलायम है, कुकर में ये जो है सीटी लगाने पर ये बिल्कुल मैश हो जाएगी। हाँ, थोड़ी सी मैश तो lauki पसंद आती है खाने में, इस तरीके से जो धारी वाली lauki होती है। अगर आपको धारी वाली lauki नहीं मिल पाती है सर्दियों के सीज़न वाली, तो जो lauki मिलती है उस lauki को इस रेसिपी से ट्राई करके देखिएगा। कोई भी बना सकता है, इतनी आसान है ये। अच्छे से मैंने मिला लिया है lauki को हल्दी वगैरह के साथ में। और अब यहाँ पर इस स्टेज पे हम डालेंगे धनिया पाउडर और नमक। नमक आप थोड़ा सा कम ही रखिएगा, क्योंकि ये Lauki ki sabji हरी सब्जियाँ होती हैं ना, पकने के बाद काफ़ी कम हो जाती हैं क्वांटिटी में। बिल्कुल थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल दी है कलर के लिए, अदरवाइज़ आप बिल्कुल ही ना डालें। और साथ ही साथ टमाटर डाल दिए हैं मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर। आप इसमें सर्दियों के सीज़न में टमाटर ईजिली मिल जाता है मार्केट में, तो आप जो है टमाटर काफ़ी अच्छे से डालें, बहुत ही अच्छा जो है हल्का सा खट्टा खट्टा जो टेस्ट आता है इस सब्ज़ी में वो बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें कोई जो है गरम मसाला वगैरह नहीं जाएगा और बहुत ही जो भी चीज़ें हम डालेंगे, जो भी मसाले डालेंगे, बहुत ही थोड़े थोड़े डालने हैं जिससे कि lauki का जो अपना नेचुरल फ्लेवर है वो बना रहे। वैसे तो ये lauki ऐसे भी पक सकती है, लेकिन फिर भी कहीं जल ना जाए या कच्ची ना रह जाए तो इस वजह से मैंने यहाँ पे बस दो तीन चम्मच पानी डाल दिया है। बस ढक्कन लगा देंगे, हाई फ्लेम पर तीन से चार सीटी लगा लेंगे, जिससे कि जो lauki है हमारी खूब अच्छे से गल जाए, एकदम मक्खन की जैसे मुलायम जो है बने। तो अब यहाँ पे देखिए हमने तीन से चार सीटी लगाने के बाद में कुछ इस तरीके से हमारी lauki तैयार है। अभी ये थोड़ी थोड़ी सी आपको खड़ी खड़ी दिख रही है क्योंकि जो पानी है वो थोड़ा सा अलग है, जो पीसेस हैं वो अलग हैं। तो अब करना क्या है, ढक्कन को खोलेंगे, गैस को दोबारा से ऑन करेंगे, मीडियम फ्लेम पर इसे हम तब तक पका लेंगे जब तक जो है आपकी जो सब्जी है, जो पानी है इस सब्जी में, ये इतना ना सूख जाए जितना आपको चाहिए। आपको किस हिसाब से सब्जी चाहिए, कितनी सूखी और गीली चाहिए, उसे आप यहीं पे एडजस्ट कर लें। इस दौरान क्या होगा, जो ये lauki के पीसेस हैं ये भी आप थोड़ा-थोड़ा सा इस तरीके से मैश कर दीजिए चम्मच की सहायता से, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा-थोड़ा कर दीजिए। तो जो है सब्जी है जो इतनी अच्छी बन के तैयार होगी कि आपको ऐसा नहीं फील होगा कि जो है lauki अलग है, पानी अलग है। अब आप देख सकते हैं हरा धनिया डाल के सर्व कीजिए, रोटी और चावल या पराठे के साथ में खाइए, बहुत मज़ा आने वाला है। इस सब्जी को खा करके वाकई बहुत टेस्टी बनी थी। दो दिन हो गए तो मैंने ये वीडियो शूट किया था। आप भी ट्राई कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए शेयर करके, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।